हाँ ट्रेंज मैं हूँ अनू और आप सब कर स्वाज़त्त नन्ने पर्ग में जहां हम बाते करते हैं मॉमी टॉक्स की आज मैं बाते करने वाली हूँ मॉमी इसके लिए के छाट аकी बाते परिकst से और जी सिरे करेंख लोगे साथ एक सिंगर प्रोडक्त के हर चीज करने वाली हूँ ताकि ऊसके सारे चीनों को कैसे आप यूज घर कर सकते हैं तो आज मैं आप लोगों के साथ और चीज क्यांदने वाली हूँ यह ग्युलिक प्रोड़क्त है यह करना चाहूंगे कि यह कोई प्रोमोशन के लिए वीडियो नहीं है यह पर मेरे पास जो प्रोड़क्त है और जो मुझे लगा कि आप लोगों के शास्याय करना चाहिए क्योंकि बहुत अच्छा है आप एक बार ट्राय करके देख सकते हैं आपके यह प्रेख सकते हैं टो प्रोड़ प्रिमिंगा और इस्कीन के अगर ओडिन अगर आपके तेस स्काहिये हुटा है अगर इच्छा लगताब साथ थिए और मैं अगर आपके शाड़कन यूज कर सकते हैं तो डेटो हम आप पहुटेछों को साधिकिन के आपके यह एक अच्छा फेश वाश है जब आपके फेश में बहुत दर्थ हो या भी बहुत ज्यादा आपका बाहर घूमना होता है तो आप साम में और सुबर में एक मुटलब इस तरह से आप इसे यूज करो ताकि आपके इसकिन का सारा गंगी साफ हो जाए तो यह एक अच्छा ओप्शन है फेश वाश के लिए उसके साथ ही मैंने एक ये बायो टीक का ही बायो पपाया एक स्क्रबर लिया है तैंग रिमूबर क्योंकि दर्ब्स गर्मी में हम जाते हैं या फिक बाहर अगर हमारा आना जाना जादा होता है तो तो तैंग हो जाता है आप इस तरह से इस स्क्रब यूज़ करके इसको हटा के तो फ्रेंड्स अविक साथ ही मैंने ये वायो टीक का रिए मैंने ये बहुत सारे उप्षन है आप चेक कर सकते हो और इस तरह मैंने जो ये लिया है यह दाज लिमूबर फेस है तो इस तरह से ये आप एक फेस बैक और इसके साथ आप एक ये स्क्रब ले सकते हैं और फेशवार साथ ये यूज कर सकते हैं इन तीनों के अलावा जब आप अपने फेश को पूरी तरह से क्लीन कर लेंगे इस सब्चीतों से उसके बाद आपको चाहिए एक संस्क्रीन, एक लोशन, एक प्रोटेक्शन, यह भी आप चाहिए जब आप बाहर ट्रेवल करते हों तो यह मैंने बायो टिक का ही एक यह बायो सैंडल करेके एक आता है यह बहुत अच्छा संस्क्रीन है और मैंने इसे यूज किया इसका फ्रेग्नेंस भी बहुत अच्छा है जब आप लगा के लिखोगे तो थोड़ी देर त मुझे अच्छा लगा आई होब कि आप अगर ट्राइ करेंगे तो आपको भी अच्छा लगेगा आप एपर ट्राइ करके देख सकते हैं तो गाइज मैंने जो भी प्रोटेक्ट आपके साथ शेयर किया आपको पसंद आया हो और आपके लिए कुछ ही मुश्कूल रहा हो त